हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं प्री मिक्सिंग के बारे में। प्री मिक्सिंग क्या होती है? जो मिक्सिंग से पहले की जाती है, मिक्सिंग से पहले की एक्टिविटी को प्री मिक्सिंग कहते हैं। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तीन कैटेगरी में मैंने इसको डिवाइड किया है प्री मिक्सिंग को, pre mixing one, pre mixing two, pre mixing three. तो आज हम वन के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या होता है प्री मिक्सिंग में, जो कि करना बहुत ज़रूरी होता है। आप किसी भी प्रोजेक्ट को मिक्स करोगे उससे पहले आपको प्री मिक्सिंग करना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग नहीं करते हैं, वो उनका अपना पर्सनल परसेप्शन है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ है आपको लोगों को बताना, तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर। तो दोस्तों मैं अपने एफ एल स्टूडियो के अंदर आ गया हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि प्रोजेक्ट बना हुआ है, एक हिप हॉप प्रोजेक्ट है। पहले एक बार इसको सुन लेते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा प्रोजेक्ट, हिप हॉप प्रोजेक्ट है, जिसका नाम मैंने रखा है रख रखा है बदमाश बीट। सबसे पहले दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस सॉन्ग का नाम बदमाश बीट है। मैं क्या करूँगा, मैं एक और इसकी कॉपी निकाल के रख लूँगा, क्योंकि ताकि अगर मेरे प्रोजेक्ट में कोई दिक्कत परेशानी हो या फिर मैं कुछ गलत कर दूँ, कोई मिसिंग फाइल हो जाए, तो मेरे पास एक प्रोजेक्ट सेव रहना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट एस, कहीं पर भी मैं जा कर के इसको एक सेव करके रख लूँगा। इसे यहाँ पे था बदमाश बीट, मैं यहाँ कर लूँगा बदमाश बीट वन। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप कि हमें एक एक्स्ट्रा कॉपी बनाकर रखनी है। सेकंड हमें क्या करना होता है इसमें, जितने भी आप यहाँ पे ट्रैक्स देख रहे हो, जितने भी यहाँ पे ये सैम्पल्स देख रहे हो आप, किसी पे हिप किक थ्री लिखा है, किसी पे हिप स्नेयर थ्री वन हिप, जो भी ये नाम है, आप इनके नाम को चेंज कर लेना। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे मैंने सबके नाम चेंजेस कर लिए हैं कि स्नेयर स्वीप हैट, जो जो भी मेरे को लगता था, जो हिसाब से मैं याद रख सकता हूँ, वो सब मैंने यहाँ पर चेंज कर लिया है सबके नाम। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको सीक्वेंस से लगाएंगे। सीक्वेंस बोले तो इसको लाइन से लगाएंगे कि पहले हम लगाएंगे रिदम सेक्शन, फिर हम लगाएंगे बे या फिर मेलोडी लगाएंगे, बेस लगाएंगे, पैड लगाएंगे, जैसे भी हिसाब से हम देखेंगे। ये सब मैं इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि जब आप मिक्सिंग करोगे तो ये मिक्सर में बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए समझना, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ सीक्वेंस से हम इसको लगा लेते हैं। और एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है यहाँ पर कि अगर आपने इस ट्रैक में किक लगाई है तो यहाँ पर सिर्फ किक ही किक लगी हो, अगर यहाँ पर आपने स्नेयर लगाई तो इस ट्रैक में स्नेयर ही हो, कुछ हैट या फिर क्लैप ना हो, क्योंकि ऐसा होता है समटाइम जब हम उसे रेंडर करते हैं अलग अलग मल्टीपल स्प्लिट ट्रैक्स में निकालते हैं इसको, तो अगर इस ट्रैक में किक लगी हुई है और स्नेयर लगी हुई है तो किक और स्नेयर दोनों को एक करके एक ट्रैक निकाल देगा। तो यही ध्यान रखना है कि किक वाले ट्रैक में किक हो, स्नेयर वाले ट्रैक में स्नेयर हो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसमें चैनल रैक में इसको सीक्वेंस से लगा लिया है। पहले मैंने ड्रम सेक्शन लगाया है यहाँ पे क्रश तक पूरा हमारा ड्रम सेक्शन है। उसके बाद दो हमारी मेलोडीज़ हैं, एक पैड है और फिर लास्ट में हमारी एक बेस लाइन। तो ये मैंने लाइन से लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको थोड़ा कलरिंग करेंगे। जो थर्ड आता है टास्क, पहले हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे पूरे ड्रम सेक्शन को। यहाँ तक मैं लेकर के आया, पूरा ड्रम सेक्शन मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पर लेफ्ट क्लिक करके डाउन लेकर के आया तो ये सारा सेलेक्ट हो गया। सिंपल यहाँ पर आऊँगा, एक आइकन दिख रहा है, क्लिक करूँगा, कलर सेलेक्ट, ग्रेडियंट कलर लूँगा जो अच्छा लगता है, मतलब डार्क से लाइट कलर होता है ग्रेडियंट कलर। ग्रेडियंट कलर मैंने यहाँ पे लिया। हम यहाँ पर ड्रम सेक्शन के लिए कोई भी कलर ले सकते हैं। सपोज़ मैं यहाँ पर ले लेता हूँ येलो, अब मैं लूँगा डार्क येलो और ये हमने ले लिया यहाँ पे। तो ये हो गया हमारा ड्रम सेक्शन जो मैंने कलर कर लिया है। आप देखेंगे यहाँ पे लाइट येलो से डार्क येलो तक ये आ रहा है। इससे हमें क्या पता चला कि हमारा ड्रम सेक्शन है वो यहीं यहीं है, सारा ड्रम सेक्शन अलग ही दिख रहा है। जो हमने यहाँ पे अरेंजमेंट की थी वो अरेंजमेंट हम यहाँ पे करेंगे फटाफट से। तो जिस तरह से हमने यहाँ पर चैनल रैक में लगाया उस तरह से हमने यहाँ पे सारा अरेंज कर लिया है, प्लेलिस्ट में भी सेम वैसे ही। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे आप देखेंगे मिक्सर में यहाँ पे अभी बिल्कुल क्लीन है। क्या करूँगा, सिंपल इस सबको सेलेक्ट कर लूँगा, सिर्फ इसको छोड़ के, क्योंकि ये ऑटोमेशन है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे सारे सेलेक्ट कर लिए हैं। इंसर्ट वन पे क्लिक करा, कंट्रोल शिफ्ट और एल। जैसे ही मैंने कंट्रोल शिफ्ट एल करा, जो मैंने यहाँ पर करी थी सारी अरेंजमेंट्स, नेम चेंज वगैरह, वो सेम पैटर्न पर यहाँ पर आ गए हैं। हमें यहाँ पर इसमें कुछ भी करने की अब ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी अरेंजमेंट प्रीमिक्स पार्ट वन की अरेंजमेंट, जो बहुत ज़रूरी होती है, कर लेनी चाहिए। कुछ लोगों के पास सोचते हैं नहीं, जो ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं वो नहीं करते, उनके पास टाइम नहीं होता। बट जो स्टार्टिंग, जैसे मैं कई बार पहले ऐसे करता था, ऐसे ही बना करके छोड़ देता था, फिर बाद में मेरे को बड़ी दिक्कत होती थी जब मैं उस प्रोजेक्ट को दोबारा खोल करके देखता था कि क्या क्या इसमें लगा हुआ है। तो इसलिए मैंने नाम वाम सब लिख लिया है, अरेंज कर लिया है। मुझे पता है मेरा ड्रम सेक्शन ऊपर है, मेलोडी नीचे अलग ही दिख रही है, फिर पैड है, फिर बेस लाइन है, और मैंने सीधा यहाँ पर इसको यहाँ पर ला करके असाइन कर लिया है। अब ये मेरे सारे जितने भी ट्रैक्स हैं ये सारे आप यहाँ पे भी देखेंगे मिक्सर ट्रैक में असाइन हो चुके हैं। तो बहुत ईजी है दोस्तों, आप लोग भी इसको कर लेना। प्रीमिक्स का पार्ट वन इतना ही है। यही था दोस्तों, अगर ट्यूटोरियल अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना and press the bell icon. Thank you so much, keep supporting, love you all.